Economics Virtual Classes में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के अंतर्गत आज हम आंकड़ों का संग्रह के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों, आज हम सांख्यिकी में पार्ट दो का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है आंकड़ों का संग्रह। इस अध्याय के अध्ययन में हम कई बातें जानेंगे, जैसे आंकड़ों का संग्रह का क्या अर्थ है, उसके क्या उद्देश्य हैं, प्राथमिक और द्वितीय स्रोत के बीच क्या अंतर हो सकता है, आंकड़ों को संग्रह की विधि हम समझेंगे कि आंकड़े कैसे इकट्ठे किए जा सकते हैं, जनगणना और प्रतिदर्शन सर्वेक्षण के बीच क्या अंतर होता है, प्रतिचयन विधि से हम आपको परिचित कराएँगे और द्वितीय आंकड़ों से संबंधित महत्वपूर्ण स्रोत के बारे में आप जान सकोगे। इससे पूर्व आपने पार्ट प्रथम में सांख्यिकी क्या है उसके बारे में विस्तार से जाना था। तो अब हम आंकड़ों के स्रोत के बारे में जानते हैं कि आंकड़े आखिर आते कहाँ से हैं, आंकड़े क्या होते हैं और आंकड़ों का उद्देश्य क्या होता है। तो एक उदाहरण यहाँ पे दिया हुआ है कि ये यहाँ पे कुछ आंकड़े दिए हुए हैं, जैसे खाद्यान्नों का उदाहरण दिया है कि उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में एक सौ छिहत्तर टन खाद्यान्न पहुँच गया था और 1966, 1996 97 में एक सौ निन्यानवे टन पहुँच गया था। उसके बाद यह बाद में थोड़ा कम होकर 194 हो गया। तो इससे पता चलता है कि इस खाद्यान्न उत्पादन में लगातार वृद्धि होती रही है और 2001-2002 में यह 212 मिलियन टन तक पहुँच गया था। तो आप इस कथन से देख सकते हैं कि खाद्यान्नों के उत्पादन एक समान नहीं रहता है, फसल दर फसल, वर्ष दर वर्ष यह बदलता रहता है। और चूँकि मूल्य परिवर्तनशील होता है, किसी भी वस्तु का मूल्य स्थिर नहीं होता है, वो परिवर्तनशील होता है, इसलिए उसे चर कहते हैं। चर को प्राय एक्स वाई जेड के माध्यम से भी हम दर्शा सकते हैं। इन चरों का मूल्य का एक उदाहरण और ले लेते हैं। जैसे 1970-71 में 100 मिलियन टन खाद्यान्न हुआ, 2001-2002 में 220 मिलियन टन के बीच उत्पादन रहा, जिसको हम रेखा चित्र से दिखा सकते हैं। इसमें वर्ष को एक्स चर बोला गया है और उत्पादन को वाई चर कहा गया है, जो मिलियन टन में है। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, ये आपको ये ये जो उत्पादन मिलियन टन दे रखा है, ये आंकड़े कहलाते हैं कि इस वर्ष में इतना उत्पादन हुआ 108 आठ मिलियन टन और 2001-2002 में 212 मिलियन टन उत्पादन हुआ। इस प्रकार उत्पादन देखो बढ़ रहा है, कहीं पे घट रहा है। यहाँ पर एक्स और वाई चर मूल्य आंकड़े कहलाएँगे। और हम भारत में खाद्यान्न के उत्पादन की जो प्रवृत्ति देख रहे हैं, इसमें उतार चढ़ाव प्रवृत्ति देखने को मिल रही है। तो इन आंकड़ों के माध्यम से हम इस समस्या को समझ सकते हैं और इसका समाधान निकाल सकते हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है कि किसी वर्ष उत्पादन कम हो रहा है और किसी वर्ष ज़्यादा हो रहा है। तो इसके लिए सरकार कृषि क्षेत्र में नए नए उपाय करेगी और खाद्यान्न को बढ़ाने का प्रयास करेगी। तो ये आंकड़े हमें क्या करते हैं, जानकारी देते हैं। अब आंकड़ों का जो स्रोत होता है, कहाँ से हमें आंकड़े प्राप्त करते हैं, कौन इन्हें हमें देता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो अब हम आंकड़ों के स्रोत के बारे में जानते हैं कि आंकड़े कैसे प्राप्त किए जाते हैं। तो आंकड़ों के जो स्रोत होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक गणनाकार, जो शोधकर्ता कार्य होता है, जो व्यक्ति आंकड़ों को स्वयं जाकर इकट्ठा करता है, जांच पड़ताल करता है, पूछताछ करता है लोगों से और आंकड़े एकत्रित करता है। तो ऐसे आंकड़े प्राथमिक आंकड़े कहे जाएंगे, क्योंकि इन्हें प्रथम बार लोगों से आंकड़े इकट्ठे किए गए हैं और प्रत्यक्ष रूप में जानकारी ली गई है। जैसे हम एक उदाहरण ले लेते हैं विद्यालय के बारे में कि हम विद्यालय के बच्चों से पूछ सकते हैं कि आप किस फिल्म सितारे की लोकप्रियता की जानकारी रखते हैं। तो इससे हमें विद्यालय के बच्चों से डायरेक्ट जानकारी मिल सकती है। बच्चे में डायरेक्ट बता सकते हैं कि वो कौन से सितारों को पसंद करते हैं। तो इन आंकड़ों को हम प्राथमिक आंकड़े कहेंगे, क्योंकि हमने इसमें जानकारी डायरेक्ट सीधे तौर पर लोगों से प्राप्त करी है। इसके बाद आते हैं द्वितीय आंकड़े। ये वे आंकड़े होते हैं जो हम किसी दूसरे स्रोतों से प्राप्त करते हैं, जिन्हें पहले किसी अन्य व्यक्ति ने इकट्ठा किया हो। तो इसमें जैसे कोई संस्था हो गई जिसने पहले से इन आंकड़ों को इकट्ठा किया, या इन आंकड़ों को किसी वेबसाइट से हम ले सकते हैं, इन आंकड़ों को हम किताबों से, मैगजीन से, समाचार पत्रों आदि से ले सकते हैं। तो ये द्वितीय आंकड़े कहलाएँगे। द्वितीय आंकड़े के उपयोग में धन और समय की बहुत अधिक बचत होती है, क्योंकि इन आंकड़ों को हमें इकट्ठा करने के लिए प्रत्यक्ष रूप से लोगों के पास नहीं जाना पड़ता, बल्कि हम इन आंकड़ों को द्वितीय क्षेत्रों से प्राप्त कर लेते हैं, जैसे समाचार पत्रों से, मैगजीन से, वेबसाइट से, इंटरनेट के माध्यम से आदि। उदाहरण के लिए मान एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि छात्रों में वही सिनेमा घर लोकप्रियता के बारे में अगर आंकड़े इकट्ठा करने हैं तो इसकी कोई रिपोर्ट पहले किसी ने छाप रखी होगी या इन आंकड़ों को पहले किसी ने लिया होगा, तो हम उन आंकड़ों को वहाँ से ले सकते हैं। हम आंकड़े कैसे संग्रहित करते हैं, मतलब हम आंकड़ों को कैसे इकट्ठा करते हैं, तो उसके बारे में इसमें दिया हुआ है। आंकड़ों को इकट्ठा करने में हमें कई बार उसके बारे में सोचना पड़ता है कि आंकड़ों की गुणवत्ता कैसी है। आंकड़े एकदम सही होने चाहिए और उनका उपयोग और उनकी लोकप्रियता और ईमानदारी निष्ठा के साथ आंकड़ों को इकट्ठा करना बहुत जरूरी है। अगर आंकड़े सही ढंग से इकट्ठे नहीं किए जाएँगे तो उसके द्वारा निकाले गए निष्कर्ष गलत निकलेंगे। अब आंकड़ों को इकट्ठा करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? सर्वेक्षण की तैयारी। सर्वेक्षण को इंग्लिश में सर्वे बोलते हैं। सर्वेक्षण में उपयोग किए जाने वाले सर्वाधिक प्रचलित जो विधि होती है वो होती है प्रश्नावली या इंटरव्यू, जिसको साक्षात्कार कहा जाता है। तो प्रश्नावली में अधिकतर जो उत्तरदाता है वो स्वयं उस प्रश्नावली को भरता है, फिर शोध कार्य द्वारा उस प्रश्नावली की जाँच की जाती है और उसके आधार पर आंकड़े तैयार किए जाते हैं। उसका एक उदाहरण यहाँ पे दिया हुआ है कि एक फॉर्मेट बनाया जाता है जिसमें कम से कम 10 से लेके 20 पर्सन होते हैं और पर्सन बहुत ज़्यादा लंबे नहीं होने चाहिए ताकि जो तुम्हारा उत्तरदाता है वो प्रश्नों के उत्तर का आंसर नहीं देगा। जहाँ तक संभव हो प्रश्नों की संख्या कम होनी चाहिए, पर्सन स्पष्ट होने चाहिए ताकि उनको समझ में आए आसानी से। गलत प्रश्न क्रम नहीं होना चाहिए। इसमें बहुत सारे उदाहरण दिए हुए हैं जिससे हम देख सकते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न सही हैं और किस प्रकार के गलत।
प्रश्न नकारात्मक भी नहीं होनी चाहिए, दोहरी गणना वाले नहीं होने चाहिए और भ्रमित ना हो, ऐसे प्रश्न ना हो जो भ्रमित करे लोगों को। और इसमें प्रश्नावली में मुक्तेश्वर भी प्रकार के प्रश्न होने चाहिए या प्रश्न को हम बहुविकल्प के रूप में भी बना सकते हैं, हाँ और नहीं के रूप में भी बना सकते हैं। इससे क्या होता है, जो प्रश्नों के उत्तर देता है उसको बहुत आसानी होती है, हाँ या ना में उत्तर देना और बहुविकल्प उसमें पहले से उत्तर होते हैं उसको केवल टिक करना होता है। तो ये वाले आज के दौर में इस इस प्रकार की प्रश्नावली का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, जिसको ऑनलाइन भी अधिकतर किया जाता है। इसके बाद आता है आंकड़ों का संग्रह की विधि। अब आपने प्रश्नावली तैयार कर लिया, 10 से लेके 20 परसेंट तैयार कर लिए, जिसको आपको लोगों के बीच जाना है और उनसे जवाब हासिल करना है, उनसे उत्तर प्राप्त करना है। तो उसके लिए कई सारे मेथड होते हैं। तो उसको करने के लिए हम प्रत्यक्ष इंटरव्यू, डाक द्वारा सर्वेक्षण, प्रश्नावली भेजना और टेलीफोन इंटरव्यू आदि हम कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम ले लेते हैं व्यक्तिक साक्षात्कार या इंटरव्यू भी बोल सकते हैं इसको। इसमें शोधकर्ता क्या करता है कि जो शोधकर्ता जिसको जांचकर्ता भी कहते हैं, वो उत्तरदाता के पास जाकर उसे डायरेक्ट इंटरव्यू लेता है और उससे व्यक्तिगत संपर्क करता है। और इससे क्या होगा उसको, इससे उसे उत्तरदाता से स्पष्ट आंसर या उत्तर प्राप्त हो जाते हैं और इसमें किसी प्रकार की गलत सूचना उत्तरदाता नहीं देता, अधिकतर सूचनाएँ सही मिलती हैं। और ये वाला जो इंटरव्यू है, इसके लिए जो शोध करता है उसको इसके लिए प्रशिक्षण दिया जाता है कि कैसे आपको लोगों से जानकारी लेनी है। लेकिन ये विधि काफ़ी खर्चीली है और इसमें बहुत अधिक समय लगता है। इसके बाद आता है डाक द्वारा प्रश्नावली भेजना। सर्वेक्षण कार्य में आंकड़ों को इकट्ठा करने के लिए डाक द्वारा प्रश्नावली भेजना एक लोकप्रिय तरीका था और इस ये बहुत कम खर्चीली होती है और इसमें दूर दराज के क्षेत्रों तक पहुंचा जा सकता है।
और ऐसे व्यक्तियों से भी संपर्क किया जाता है जिनके पास टेलीफोन ना हो। इस विधि में लोग उत्तरदाताओं पर प्रभाव नहीं डाल पाते हैं और काफ़ी समय मिलता है सोच विचार के प्रश्नों का उत्तर वो वापस दे सकता है। इसके लिए शोधकर्ता क्या करता है, एक लिफाफा भेजता है और उसके साथ उसमें स्टैंप लगा होता है जिसका उत्तर दे, उसको उत्तर देने के बाद वो उस लिफाफे को दोबारा से शोधकर्ता के वापस भेज देता है। आज जो सबसे लोकप्रिय सर्वेक्षण कार्य हो रहा है वो अधिकतर आपका एसएमएस के द्वारा किया जाता है, जिसको शॉर्ट मैसेजिंग सिस्टम बोलते हैं, और ये मोबाइल के द्वारा किया जाता है। इससे भी सूचनाएँ प्राप्त करने में बहुत अधिक मदद मिलती है। और आजकल आपने देखा होगा एसएमएस, ऑनलाइन सर्वेक्षण, ऑनलाइन सर्वेक्षण का भी बहुत अधिक प्रचलन हो गया है मेथड आज की तारीख में। तो ये वहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पे डाक सर्वेक्षण की कमी होती है। ऐसे क्षेत्रों में जहाँ पर नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, जहाँ पे ऑनलाइन सर्वेक्षण नहीं हो सकता या एसएमएस नहीं जा पाते तो वहाँ पर डाक विधि काम आती है। और जहाँ पे डाक विधि की प्रॉब्लम होती है, डाक विधि जहाँ पे डाक पहुँचाने में दिक्कत आती है, तो वहाँ पर हम ऑनलाइन या एसएमएस सिस्टम का प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद एक और लोकप्रिय जो हमारा सर्वेक्षण है वो है टेलीफोन इंटरव्यू। इसमें जांचकर्ता और शोधकर्ता जिसे बोलेंगे वो टेलीफोन के माध्यम से लोगों से संपर्क कर सकता है और इसमें समय बहुत कम लगता है। और इसमें शोध कार्य क्या करता है कि लोगों से डायरेक्ट पर्सन फोन पे पूछ सकता है और जो उत्तरदाता है उसे पर्सन के उत्तर देने में झिझक महसूस नहीं होती है, वो डायरेक्ट उनसे संपर्क में रहता है। लेकिन इसकी एक कमी है कि जिन इस सर्वेक्षण का प्रयोग वहीं हो सकता है जहां पर केवल टेलीफोन उपभोक्ता के पास हो या उत्तरदाता के पास टेलीफोन हो। इसके बाद आता है प्रयोग प्रायोगिक सर्वेक्षण। जब एक बार सर्वेक्षण हेतु प्रश्नावली हम तैयार कर लेते हैं, मतलब अगर हमने ये निश्चित कर लिया कि अब हमें सर्वेक्षण कार्य करना है किसी एक समस्या पे, कोई भी एक, एक समस्या हम ले लेते हैं, जैसे आजकल आपने देखा कि कोरोना काफ़ी फैला हुआ है गली गलियों में, तो हम उसको मोटे तौर पे ले सकते हैं कि हमारे जो मोहल्ला है, हमारे मोहल्ले में कितने लोग कोरोना से प्रभावित हुए। तो एक छोटी सी प्रश्नावली हम तैयार कर सकते हैं कि दस क्वेश्चन की कि उसका नाम हो, वो कब कब वो प्रभावित हुआ और किसके संपर्क में वो आया, उसका कहाँ पे इलाज चला, कितने दिन वो उससे प्रभावित रहा। इस प्रकार के एक छोटा सा दस प्रश्नों के हम पर्सनली तैयार कर सकते हैं और लोगों लोगों के घरों में भिजवा कर उनसे जानकारी ले सकते हैं। तो इसे बोलते हैं पूर्व प्रायोगिक सर्वेक्षण, जो हम सर्वेक्षण से पूर्व करते हैं। और इसमें केवल अनुमान लगाया जाता है कि हमारे द्वारा जो प्रश्न तैयार किए गए हैं उनके उत्तर सही हैं कि नहीं, उनके उत्तर हमें सही प्राप्त होंगे कि नहीं, लोग उन उन उत्तरों को देंगे कि नहीं देंगे। तो ये सारी समस्या, कितनी हमारी लागत आएगी, कितना हमें समय लगेगा, इन सब में हम प्रायोगिक सर्वेक्षण को करते हैं जो सर्वेक्षण से पूर्व होते हैं। और इसके साथ साथ इसमें सर्वेक्षणकर्ता को भी ट्रेन किया जाता है कि उसे कैसे लोगों से प्रश्न पूछने हैं। और जैसे इसमें एक दे रखा था कि इंटरव्यू मेथड यहाँ पे, तो इसके कुछ लाभ और कुछ हानियां यहाँ पे दे रखी हैं। जो हमारा प्रत्यक्ष डायरेक्ट इंटरव्यू मेथड है, इसमें जो शुद्धता का स्तर होता है ऊंचा होता है और इसमें पर्सन में पूछने में छूट होती है कि हम कोई भी पर्सन डायरेक्ट लोगों से कर सकते हैं, अगर वो उत्तर नहीं दे रहा तो उसको पर्सन बदल के उत्तर प्राप्त कर सकते हैं। मुक्तेश्वर प्रश्नों का उपयोग के लिए भी बहुत अच्छा होता है मेथड, और अस्पष्ट जो प्रश्नों के उत्तर लोग नहीं दे पाते उसके लिए भी बहुत अच्छा होता है। लेकिन ये बहुत खर्चीली विधि है, उत्तरदाता को इसमें प्रभावित करने की संभावना भी होती है और अधिक समय भी लगता है। इसके बाद आता है डाक विधि। ये कम खर्चीली होती है, ग्रामीण दूर सुदूर क्षेत्रों में आसानी से पहुंचा जा सकता है, उत्तरदाता पे ज़्यादा प्रभाव इसमें नहीं डाला जा सकता, गोपनीयता इसमें सुरक्षित होती है, संवेदनशील मुद्दों के लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि कुछ लोग डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से सूचनाएं देने में हिचकते हैं। तो अधिकतर निरीक्षकों के द्वारा उपयोग इसमें संभव नहीं हो पाता। इसकी जो कुछ हानियां हैं, पढ़ा लिखा होना जरूरी है, उत्तर देने में अधिक समय भी लग सकता है, उत्तर लोग सही भी नहीं देते और प्रतिक्रियाएं देखना संभव नहीं है। बहुत लोग डाक को भेजने का दोबारा प्रयास नहीं करते, वो अगर उनके पास कोई पर्सनली आती है तो उसको घर में ही रख लेते हैं। तो ये इसकी कुछ कमियां हैं। इसके बाद टेलीफोन, ये बहुत कम खर्चीला होता है और उत्तरदाता को प्रभावित करने की अपेक्षाकृत कम संभावना होती है और अपेक्षाकृत उच्च उत्तर स्तर होता है, इसमें अधिकतर हमें उत्तर के आंसर प्राप्त हो जाते हैं। इसका कुछ सीमित उपयोग है कि ये टेलीफोन हर एक व्यक्ति के पास नहीं होता, तो सीमित उपयोग होता है। प्रतिक्रिया देखना इसमें संभव नहीं होता है कि उपभोक्ता हमें जो उत्तर दे रहा है सही दे रहा है गलत दे रहा है, और उत्तरदाताओं को प्रभावित करने की इसमें पूरी संभावना होती है। तो आपने देखा कि ये जो हमारे तीन मेथड थे, interview method, post post card method और टेलीफोन मेथड, इन तीनों का प्रयोग आजकल किया जाता है, लेकिन आज की नए दौर में सबसे ज़्यादा प्रयोग ऑनलाइन सर्वेक्षण और एसएमएस शॉर्ट मैसेजिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। जनगणना तथा प्रतिदर्शन सर्वेक्षण। इस सर्वेक्षण के अंतर्गत हमारे देश में जो भी जनसंख्या के तत्व शामिल होते हैं, उसे हम जनगणना या गणना पूर्व की विधि भी कहा जाता है। भारत में जितनी भी जनगणनाएँ की जाती हैं, चाहे शहरों में हो चाहे गाँवों में, उन सब जनसंख्याओं के अंतर्गत संपूर्ण जनसंख्या प्रत्येक व्यक्तिगत इकाई को उसमें शामिल किया जाता है, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति से प्रत्यक्ष रूप में जानकारी ली जाती है। इसको हम जनगणना और प्रतिदर्शन सर्वेक्षण कहते हैं। इसमें क्या है कि भारत में हर दस वर्ष के बाद एक बार जनगणना होती है। आपने देखा होगा कि आपके घर में भी जो परगणक होते हैं वो बारी बारी से आते हैं और आप लोगों से पंद्रह से बीस मिनट में बीस तीस क्वेश्चन पूछते हैं। तो वे घर घर जाकर जानकारी लेते हैं, प्रत्येक परिवार से जानकारी लेते हैं और जानकारी के अंतर्गत जन्म, मृत्यु दर, साक्षरता, श्रमिकों की संख्या, आयु, प्रत्याशित आयु, जनसंख्या आदि के आंकड़े वो इसके आधार पर जुटाते हैं। तो पिछले वर्ष हमारी जो जनगणना ली गई थी 2001 में ली गई थी और फिर उसके बाद 2011 में और 2021 में होगी। अब आगे देख रहे हैं, जैसे आप चित्र में देख रहे हैं कि ये घर में, में जाकर उनसे जनगणना से संबंधित जानकारी ले रहा है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारे देश की जनसंख्या तेईस दशमलव तिरासी करोड़ थी और इस प्रकार सौ वर्ष के बाद अठहत्तर दशमलव सतासी करोड़ हुई और इस समय 121 करोड़ से अधिक हमारी जनसंख्या है। और इस जनसंख्या को हम आंकड़ों की सहायता से गणना करते हैं। इसके बाद आता है प्रतिदर्शन सर्वेक्षण, सैंपल सर्वे। इसमें क्या होता है कि सांख्यिकी में समष्टि शब्द का अर्थ अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली सभी मदें इकाइयों की समग्रता से होता है।
सर्वेक्षण का उद्देश्य किसी समष्टि के अंतर्गत सदैव ऐसी व्यक्तिगत इकाइयाँ मध्य आती जिन्हें कुछ विशेषता या समूह का प्रतिनिधित्व करें। तो प्रतिदर्शन चुनने के का पहला कार्य समष्टि की पहचान करना होता है। तो शोधकर्ता या सर्वेक्षण क्या करता है, एक प्रतिनिधि को चुनता है। जैसे सौ लोग हैं, सौ लोगों का वो सर्वेक्षण नहीं कर पाएगा क्योंकि उसमें उसमें बहुत ज़्यादा समय और धन लगेगा, तो सौ में से वो कुछ ही लोगों का चयन करता है, उसे प्रतिदर्शन कहते हैं, जो पूरे समूह का प्रतिनिधित्व करता है। जैसे किसी एक परिवार में आठ या नौ सदस्य हैं तो पूरी की पूरी जानकारी हम उस परिवार के मुखिया से ले सकते हैं। हमें प्रत्येक व्यक्ति से, परिवार के प्रत्येक सदस्य से जानकारी लेने की आवश्यकता नहीं है। तो इसे हम बोलेंगे कि प्रतिदर्शन हमने चुना है। तो यह एक, इससे क्या होता है, हमारी जो लागत होती है सर्वेक्षण कार्य की और जो समय होता है वो काफ़ी कम लगता है। जैसे उदाहरण इसमें दिया हुआ है, मान लें कि आप किसी क्षेत्र में लोगों की औसत आय के बारे में अध्ययन करना चाहते हैं तो गणना के अनुसार आपको उस क्षेत्र के प्रत्येक व्यक्ति की आय का पता करने के बाद कुल योग करके वहाँ लोगों की संख्या से भाग देकर वहाँ के लोगों की औसत आय पता करनी होगी। इस विधि के अंतर्गत बहुत ज़्यादा खर्चा आएगा क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति को हमें इसमें शामिल करना होगा और बहुत सारे परगणों की भर्ती करनी होगी। ठीक है, तो ये ना करके हम क्या करते हैं कि कुछ व्यक्तियों का प्रतिदर्शन के रूप में चुन लेते हैं और उन्हीं की आय से हम उस क्षेत्र के समूह सारे लोगों की आय का मोटा अनुमान लगा लेते हैं। ऐसी कई सारे उदाहरण इसमें दिए हुए हैं। तो अधिकतर जो सर्वेक्षण कार्य किया जाता है वो प्रतिदर्शन सर्वेक्षण ही होते हैं, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति से जानकारी लेना बहुत ही कठिन है और बहुत खर्चीला विधि होती है। इसके बाद यदा इच्छिक प्रतिदर्शन आता है। इस प्रतिदर्शन में समूह की व्यक्तिगत इकाइयों को यदा दृष्टिक के रूप से चुना जाता है। इसमें मान ले सरकार एक क्षेत्र विशेष में रहने वाले परिवारों के बजट पर पेट्रोलियम पदार्थों की कीमत की वृद्धि के प्रभाव की जाँच करना चाहती है। इसके लिए तीस परिवारों का एक प्रतिनिधिक यथेच्छिक प्रतिदर्शन करके उसका अध्ययन करना है। तो इसके लिए वो क्या करेगी, 300 परिवारों में से केवल 30 लोगों को ही चुनेगी और उन लोगों के नाम की पर्चियां डालेगी, 300 परिवार के नाम की पर्चियां डालेगी और उन पर्चियों में जिसका नाम 30 लोगों का नाम निकलेगा तो उन्हीं को इसमें चुना जाएगा और इन्हीं 30 लोगों के आधार पे सारे निष्कर्ष निकाले जाएंगे। तो इसे हम क्या बोलेंगे, हम इसे बोलेंगे यथेच्छिक प्रतिचयन। जैसे उदाहरण दिया हुआ है, इसके बाद आता है अयादृच्छिक प्रतिचयन। ऐसी भी स्थिति हो सकती है जब आपको किसी क्षेत्र में 100 परिवारों में से 10 को चुनना पड़े, तो आपको यह तय करना होता है कि परिवारों को चुने और किन्हीं किन को छोड़ दें। तो आप ऐसे घरों को चुनते हैं जो आपके लिए सुविधाजनक हो, या फिर अपने मित्र या परिचित के घर आप चुन सकते हैं। इस मामले में आप 10 परिवारों को चुनते हैं और उनके निर्णय को ही पूरे पे लागू करते हैं। जैसे 100 परिवारों में से आपने 10 को चुना, तो ये यादृच्छिक प्रतिदर्शन द्वारा नहीं चुने गए, बल्कि इसमें कोई सिलेक्शन प्रोसेस नहीं हुआ। इसमें आपने अपनी मर्जी से 10 लोगों को चुना है सुविधा के अनुसार। तो इसका उद्देश्य भी वही होता है कि बड़े क्षेत्रों में सर्वेक्षण कार्य करना होता है तो वहाँ पे पूरे लोगों को ना चुन के केवल कुछ ही लोगों को चुना जाता है। इसमें समय, उद्देश्य आदि की बचत होती है। इस प्रकार प्रतिचयन और एवं अप्रतिचयन में कई प्रकार की त्रुटियां, एरर भी हो सकते हैं। इसके बाद आता है छठा, सेंसेक्स ऑफ इंडिया तथा राष्ट्रीय प्रतिदर्शन संगठन एनएसएसओ। हमारे देश में बहुत सारी संस्थाएं ऐसी होती हैं जो आंकड़ों को इकट्ठा करती हैं, तो उसमें से जो सबसे प्रसिद्ध हैं वो है सेंसेक्स ऑफ इंडिया, राष्ट्रीय प्रतिदर्शन सर्वेक्षण संगठन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ, भारत का महापंजीकार, वाणिज्य सतर्कता एवं सांख्यिकी महानिदेशक तथा श्रम ब्यूरो आदि। ये भारत की सबसे प्रमुख सरकारी संगठन है जो देश में आंकड़ों को आंकड़ों का संग्रह करती हैं। सेंसस ऑफ इंडिया संबंधित सर्वाधिक पूर्ण और सत्यता जनसंख्या अभिलेख उपलब्ध कराती है और उन्नीस सौ अठारह सौ इक्यासी के बाद से प्रत्येक दस के प्रत्येक दस वर्ष के अंतराल के बाद जनसंख्या की गणना की जाती है और जनसंख्या के अंतर्गत विभिन्न पहलुओं से सूचनाएँ इकट्ठा की जाती है, जैसे आकार, घनत्व, लिंग, साक्षरता दर, स्थानांतर, जनसंख्या, शहरी, ग्रामीण आदि। तो भारत की जनसंख्या को बहुत रोचक ढंग से आंकड़ों को इकट्ठा किया जाता है, उसको प्रदर्शित किया जाता है और जितने भी हमारे राष्ट्रीय मुद्दे होते हैं उनमें भी सर्वेक्षण यह संगठन बारी बारी से करते हैं। भारत में कीमत सूचकांक, उपभोक्ता कीमत सूचकांक, ग्रामीण तथा शहरी खुदरा कीमतों का संग्रह, वार्षिक सर्वेक्षण आदि का कार्य और स्वास्थ्य और रक्षा विषय पर भी सर्वेक्षण कार्य भारत का संगठन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन तथा सेंसस ऑफ इंडिया आदि करते रहते हैं। और फिर इन ये जो हमारे संगठन है ये उन आंकड़ों को फिर प्रकाशित करके उसके निष्कर्ष निकालते हैं और फिर समाचार पत्रों में, टेलीविज़न में, वेबसाइट में, इंटरनेट आदि में प्रकाशित करते हैं। अंत में हम सारांश में देखते हैं कि सांख्यिकी के रूप में व्यक्त किए गए आर्थिक तत्वों को क्या कहते हैं, आंकड़े कहते हैं। तो आंकड़ों की परिभाषा यह है कि संख्या के रूप में जिस समस्या को हम आंकड़ों की सहायता से व्यक्त करते हैं वो आंकड़े कहलाते हैं। आंकड़ों के संग्रह का उद्देश्य किसी समस्या और उसके कारणों को समझकर उसकी व्याख्या और विश्लेषण करना होता है। अर्थात आंकड़ों को हम जब इकट्ठा कर लेते हैं तो उससे आने वाली समस्या को समझकर उसका व्याख्या करते हैं, फिर विश्लेषण करते हैं। प्राथमिक आंकड़ों का संग्रह सर्वेक्षण आयोजित किया जाता है। सर्वेक्षण के कई चरण होते हैं और सावधानी पूर्वक नियोजित करने की आवश्यकता होती है। आंकड़ों को संग्रह, संसाधन, सारणीयन तथा प्रकाशन करते हैं कुछ संस्थाएँ, जो मैंने पहले बताया था।
जो भारत की N S S O, C S O, R G I, D G C S I ये संगठन आंकड़ों का संग्रह करती हैं और उन्हें प्रकाशित भी करती हैं। इस प्रकार द्वितीय जो आंकड़े होते हैं उन्हें भी हम दूसरे लोगों से ले सकते हैं और आंकड़ों के स्रोतों का चुनाव करके संग्रह विधि अध्ययन के उद्देश्य पर निर्भर करती है। अर्थात द्वितीय जो आंकड़े होते हैं जो दूसरे लोगों द्वारा इकट्ठे किए जाते हैं उनका भी हम प्रयोग अपने उद्देश्य के लिए कर सकते हैं। इन आंकड़ों का जो स्रोत होते हैं वो मैगजीन, इंटरनेट, टेलीविज़न आदि में होते हैं। वहाँ से हम आंकड़े ले सकते हैं और उसको अपनी सुविधा के अनुसार प्रयोग कर सकते हैं। तो ये था हमारा आंकड़ों का विश्लेषण कि आंकड़े क्या होते हैं और आंकड़ों को कैसे इकट्ठा किया जाता है और आंकड़ों को इकट्ठा करने की क्या-क्या विधियाँ थी और फिर आंकड़ों को कैसे प्रकाशित और उसको प्रदर्शित किया जाता है। तो ये सारी जानकारी हमारी पार्ट दो की थी।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YOUTUBE चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YOUTUBE चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।